नमस्ते दोस्तों, सबको राम राम। ये देखिए, आज मैं एक जो मोटी वूल का sweater बना रही हूँ, इसकी एक वीडियो मैंने पहले डाल दी अपने चैनल में। कितने फंदे से मैंने ये शुरू किया था वो पूरा तरीका उसमें बताया था। और आज मैं इसकी जो घटाई है ना, मुड्ढे की और बाजू की, दोनों आपको बताऊंगी कितने कितने फंदे इसको घटाने, क्योंकि मोटी वूल में फंदे हमें उस हिसाब से घटाने होते हैं। और इसमें मैंने फंदे डाले थे फिफ्टी और मोटी सिलाई लगा रखी है, इसमें जीरो नंबर की सिलाई है। और ये देखिए, इसका जो मुड्ढे की घटाई है ना, ये बाजू की बाजू की लेंथ पूरी करने के बाद इसमें कैसे घटाई की है। इसमें मैंने ट्वेंटी फंदे डाले थे बाजू में, क्योंकि मोटी ऊन है तो फिर ज़्यादा फंदे ज़्यादा हो जाते हैं। तो ट्वेंटी फंदे डालने के बाद मैंने यहाँ तक बिना कोई फंदे बढ़ बनाया, इतने इतने तक मैंने कोई भी फंदा नहीं बढ़ाया। उसके बाद से मैंने एक बार तीसरी और एक बार चौथी सिलाई पे फंदे बढ़ाते हुए इसमें मैंने करे हैं फिफ्टी फंदे, यहाँ तक फिफ्टी फंदे इसके, क्योंकि बड़ा sweater जब आप बनाते हैं ना नॉर्मल ऊन से, तो उसमें हमें सौ के आसपास तो फंदे करते ही हैं यहाँ पर, तो हमें यहाँ पर हाफ फंदे करने हैं। तो ये करने के बाद जब इसकी मुड्ढे की कटाई करी ना, तो ये देखिए दो फंदे जो है ना मैंने घटाने के बाद हर बार फिर एक एक फंदे घटाते हुए पचास में से मैंने इसमें अट्ठाईस फंदे रखे हैं और बाईस फंदे घटा दिए यहाँ पर। अब ये टोटल जो फंदे बचे हैं ना, ये अट्ठाईस फंदे रख लिए और ट्वेंटी टू जो फंदे हैं वो मैंने घटा दिए। तो देखिए इसकी शेप जो है बहुत अच्छी आई है और सिलने के बाद भी इसकी शेप जो है बहुत सुंदर आएगी। देखिए बाजू की घटाई करने के बाद बाजू की सिंपल घटाई मैंने आपको बता दी। अब इसमें जो ये फ्रंट पार्ट है, जितनी आपको लेंथ रखनी है उतनी लेंथ रखने के बाद अब इसमें देखिए फ्रंट वाले में हम शुरू में कितने फंदे घटाएंगे, एक, दो और तीन। देखिए तीन फंदे हमने शुरू में घटा लिए। अब तीन फंदे हम इधर से घटाएंगे और फिर घटाने के बाद यहाँ फिर दोबारा बताती हूँ। देखिए तीन फंदे हमने इधर घटाए थे और तीन ही फंदे हमने इधर घटा के, और अब हम घटाएंगे इसमें दो फंदे, एक और दो। और अब ये सिलाई बनाने के बाद दो इधर से घटा के फिर यहाँ कैसे कैसे घटानी है फिर बताती हूँ। देखिए दो और तीन और दो, पांच फंदे हमने इधर घटा लिए और पांच फंदे इधर घटा लिए। अब हमें एक एक फंदा और घटाना है दोनों साइड से, तो हमारी जो ये घटाई है ना यहाँ की फ्रंट वाले पार्ट की, ये हो जाएगी पूरी।
अब हमारे छः फंदे इधर हो जाएंगे और कम और छः फंदे इधर। तो देखिए उससे बहुत अच्छी जो है ना फिटिंग आती है। और ये जो बड़े मोटी ऊन होती है ना, इसमें ज़्यादा फंदे बिल्कुल नहीं रखने चाहिए, नहीं तो फिर sweater जो है ना लटकता रहता है। तो ये फ्रंट पार्ट की घटाई है, और जो बैक पार्ट की इसकी घटाई है करूँगी मैं, वो सिर्फ दो और एक, तीन फंदे की घटाई होगी। जैसे हमने इसमें पांच फंदे घटाए ना, उसमें हमें तीन घटाने हैं, दो एक बार और एक एक बार। उससे बहुत सही sweater बैठता है, क्योंकि बैक में हमेशा दो फंदे कम हमें घटाने चाहिए। तो ये, ये, ये तो हो गई हमारी फ्रंट की, और बैक की मैं मैंने आपको बता ही दिया कि दो और एक फंदे की घटाई होगी, क्योंकि ये मोटी ऊन है, इसमें बिल्कुल अलग तरीके से हमें घटाई करनी होगी। देखिए इस तरीके से ये फ्रंट पार्ट की घटाई मुड्डे की सही हो जाएगी। अभी जितनी लंबाई में इसको हमें बनाना है मुड्डा इसका, वो मैं ब-, आगे बना के और फिर आगे इसकी जो वीडियो आएगी ना, जो भी आपके कमेंट होंगे आप इस वीडियो पे कमेंट में मेरे से पूछ सकते हैं, मैं उसमें आगे आने वाली वीडियो में इसका जो फाइनल पार्ट लेकर आऊँगी ना, जब ये तैयार होगी गला वाला बनाने का पूरा तरीका उसमें शेयर करूँगी। तो देखिए इस तरीके से शेप आएगी हमारी, बहुत सुंदर शेप आती है जब हम इस तरीके से घटाते हैं मोटी ऊन में। और ये इसका बैक पार्ट है, इसमें दो और एक की घटाई करते हुए हमें फिर इसको जितनी लंबाई में करके इसको फिर गले, गले की कित कैसे मैं इसके ग-, इसका गला घटाऊंगी ना, वो पूरा फिर आगे वाली वीडियो में आपको बता दूंगी, पूरा तरीका उसका, अ, शेयर करूंगी। तो आज की यही वीडियो थी, कैसी लगी फंदे घटाने की आप बताना ज़रूर कमेंट में लिखकर।